तो दोस्तों आज हम अपनी मम्मी जी के साथ मिलके भर्वा भिंडी बनाएंगे तो अगर आपको भर्वा भिंडी नहीं आती है तो इस वीडियो को शुरू से आखिर तक जरूर देखेगा आपको बहुत अच्छी कुर्कुरी भर्वा भिंडी बनानी आ जाएगे तो चलिए मसाले यहसे मसाले हम उसे यूज़ करने वाले हैं तो दूस्तों मसाले हम इहां देख लेते हैं क्ली अपने भर्वा भिंडी यूज़ करेंगे तो अ सारे मसाले हैं हमारे सब्सेपेने जिए हैं पर कि kl at the end के बाद यह मारा सर्सोदाना जिसको आमने बहुन करके की चिलका कमивать को अधार लिए है हाथ से मसल के शिल का उतर जाएगा सितिश्ठ अच्छा आता है नमक स्वाथ के नुसार एक ब्यड़ चममाश अब ले सकते हैं फिर ये एक दिवर चममाश आप हल्दी ले लीजें और एक छोट Per म चम्मच मेथि मे चवोत चम्मच माग्रयल और एक चम्मच सॉफ एक हमें। तो यह दिखिए मसाले हमने हाथ से मख्स की हैं। चम्मच का भी उँज़ खिर सकते हैं तो इस तरह से मसाले मिक्स कर लेंगे फिर अपनी भिंडी बरना शुरू करते हैं तो इक-रोड्र करके भिंडी पहले इस तरह से हाथ में लेते हैं और फाड़ करके मसाले अच्छे से भर देते हैं उसके अंदर आधाल कि अधे कि मैसाला थोड़ा तुल्दा के अधर भर दिजिए तो यह पक्ति भी तब भी थोड़ा वुद निकलता है तो साङ्ञ निकलना जाए तो अच्छा से दबा कर्के बढ़ दीजिए यह देखिए बराबर मसाला पूरे में भठ चुका है और यह हरी भी भी दिय के तियार होता है तो दूस्तों बहुत अच्छा थेस्ट आता है और जरू बनाकी दिख्येगा आपको भर्वा बहुत पसंद आएगी ऑद तो अगर अपने भर्वा करे लह खायें होंगे तो आपको जरू पता होगा कि भिन्ढी का भी टेस्ट कितना अच्छा होता है क्योंकि भर्वा चीज़ों का टेस्ट बहुत ही अच्छा होता है और बहुत स्वाजिश्ट लगते हैं चीज़े तो यह दिखिए सारा मसाला हमारा भर चुका है अब हम आगे नेक्स्ट प्रॉसस पे चलते हैं तो उसके लिए हम अपनी कढ़ाई लेंगे और कढ़ाई में तेल गर्म करेंगे तेल बहुत जादा यूज़ नहीं करेंगे जितने में आपका भिंडी का तला अच्छे से नीचे पक जाए उतना ही डालते हैं यह दिखिए एक ही दो दो करके सारी भिंडी अपने तेल में डा जाएंगे तो एक बार में जितनी ही तली में बाढ़ जाए उतनी ही डालिए और फिर चुपके आप इन्हें पांच मिनट तक पकने दीजिए कि ज्यादा चलाएंगे तो मसाले निकल जाएगा बाहर यह दिखिए अब पांच मिनट के बाद धीमे से पलट दीजिए और होड़ा से समय लगता है और दस मिनट में आपकी बर्वा भिंडी बन करके तयार है तो देख रहे हैं आपको कितनी डिलीजिस लग रही है खाने में उससे भी अच्छी लगती है तो इस तरह से आप जरू बनाएगा बर्वा भिंडी और हमें कमेंट करके बताएगा आपकी बर्वा भिंडी कैसी बनी तो अगर वीडियो पसंद आई हो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए क्योंकि ऐसी ही वीडियो हम आपके लिए अच्छी अच्छी लाते रहेंगे थैंक्यू